सुप्रभात बच्चों, आप सब लोग कैसे हैं? ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी लोग स्वस्थ और सुरक्षित होंगे और अपने अपने एग्ज़ाम भी आप लोगों ने अच्छे से दिए होंगे। बच्चों, आज हम लोग वार्षिक पाठ्यक्रम शुरू करने जा रहे हैं। तो वार्षिक पाठ्यक्रम में सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे बच्चों साहित्य। साहित्य का हमारा पहला पाठ है पाठ दो, एक पौधे की समुद्र यात्रा। तो चलिए शुरू करते हैं। पाठ दो, एक पौधे की समुद्र यात्रा। आज समुद्र पार करने के लिए हमारे पास तेज गति से उड़ने वाले हवाई जहाज़, समुद्र की लहरों पर दौड़ने वाले बड़े बड़े जहाज़ और समुद्र के भीतर चलने वाली पनडुब्बियाँ हैं। एक समय था जब ये साधन उपलब्ध नहीं थे। उस समय लोग समुद्र पार करने के लिए बड़ी बड़ी नौकाओं का सहारा लेते थे। उसी प्राचीन भारत में एक पौधे ने समुद्र यात्रा करके कुछ ऐसा चमत्कार किया कि भारत की धर्म संस्कृति को दूर दूर तक फैला दिया। आइए इस पाठ के माध्यम से हम उस चमत्कारी यात्रा के विषय में जानेंगे। आज से लगभग 2200 वर्ष पुरानी बात है। तब ना हवाई जहाज़ थे, ना रेल। समुद्र भी पार करना पड़ता था तो बड़ी बड़ी नौकाओं से। लोग या तो पैदल यात्रा करते थे या पालकियों में। कुछ लोग घोड़ों पर तो कुछ हाथियों पर सवार होकर यात्रा करते थे। उस समय मगध साम्राज्य में सम्राट अशोक राज करते थे। उन्होंने अपने राज्य की सीमा पर स्थित छोटे से राज्य कलिंग को अपने राज्य में मिलाने के लिए उस पर चढ़ाई की। घमासान युद्ध हुआ। उस लड़ाई में एक लाख से अधिक लोग मौत के घाट उतार दिए गए। डेढ़ लाख लोगों को बंदी बनाया गया। अशोक यह नरसंहार देखकर बहुत दुखी हुए। उन्होंने अपनी तलवार तोड़कर नदी में फेंक दी। तब से उस नदी का नाम दया हो गया।
इस युद्ध के बाद अशोक के मन में इतना पछतावा हुआ कि वह राजपाट छोड़कर भिक्षु बन गए। राजमुकुट और राजवस्त्र त्याग कर उन्होंने पीत चीवर पहन लिया। वह बौद्ध धर्म के अनुयायी बन गए। अशोक के पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा दोनों ने भी बौद्ध धर्म को अपना लिया। महेंद्र ही आगे चलकर महिंद के नाम से प्रसिद्ध हुए। एक दिन अशोक ने दोनों से कहा, जाओ सद्धम्म का संदेश लेकर भारत के दक्षिण छोर पर पहुंचो। फिर नौका से समुद्र पार करके दक्षिण के अन्य देशों और द्वीपों में पहुंचो। महेंद्र ने पूछा, अपने साथ मैं तथागत के कौन से चिन्ह ले जाऊँ? उन दिनों तक महात्मा बुद्ध की मूर्तियों की पूजा नहीं होती थी, उनके चिन्ह की पूजा होती थी, जैसे उनके पैरों के निशान या उनका भिक्षा पात्र या ऐसी कोई अन्य वस्तु। अशोक ने उनसे कहा, जिस वृक्ष के नीचे बैठकर भगवान बुद्ध ने तपस्या की थी और ज्ञान प्राप्त किया था, उसी वृक्ष से उत्पन्न एक पौधा ले जाओ। बोधि वृक्ष से उत्पन्न पौधा अपने साथ लेकर महेंद्र दक्षिण की ओर चल दिए। महेंद्र ने कई पर्वत लांघे, नदियाँ पार की। अंत में वह हिंदुस्तान की दक्षिण छोर पर पहुँचे। सामने अथाह सागर हिलोरे ले रहा था। महेंद्र एक बड़ी नौका में बैठकर आगे चल पड़े। वहाँ उन्हें बहुत बड़ा द्वीप श्रीलंका मिला। उस समय अनुराधापुर सिंघाल श्रीलंका की राजधानी था। वहाँ के राजा का नाम था देवानांपिय तिस्सा। अनुराधापुर से आठ मील दूरी पर मिहिंताले नाम का एक छोटा पहाड़ है। कहते हैं कि यहीं पर महेंद्र और देवानांपिय तिस्सा के बीच बैठक हुई। महेंद्र ने लोगों को बौद्ध धर्म के सिद्धांतों का उपदेश दिया। यहाँ श्रीलंका में बौद्ध धर्म की उपस्थिति का उद्घाटन था।
महेंद्र ने सिंघल के राजा को बौद्ध धर्म का अनुयायी बनाया। राजा के बौद्ध बनते ही प्रजा भी बौद्ध बन गई। यह मिहिंताले आज एक तीर्थ स्थल बन गया है। यहाँ अनेक धार्मिक स्मारक हैं जो वास्तव में महेंद्र की श्रीलंका में उपस्थिति के स्मारक हैं। महेंद्र सिर्फ पौधा ही नहीं ले गए, उन्होंने बुद्ध के पवित्र अवशेष भी भारत से मंगवाए। वे बड़े बड़े डागोवा या मंदिरों में रखे गए। बुद्ध का दांत केडी के बहुत बड़े मंदिर में रखा गया। धीरे धीरे सिंघल में बौद्ध धर्म जीवन के हर अंग में समा गया। उनके नाटक, नृत्य, चित्र, संगीत, साहित्य, भाषा सब में बौद्ध के उपदेशों की रंगत समाई हुई है। कहते हैं, सबसे पहले बुद्ध की मूर्तियाँ श्रीलंका में बनी। भारत में भी तब तक बुद्ध की मूर्तियाँ नहीं बनी थीं, पर सिंघल के शिल्पकार बड़े कुशल थे। उनकी बनाई हुई बुद्ध की मूर्तियाँ दूर दूर तक जाती थी। बर्मा, म्यांमार, थाई देश, कंबोज, कंबोडिया और चीन तक। कहते हैं थाई देश का प्रसिद्ध पन्ने का बुद्ध श्रीलंका में बना था। सिंघल में दीवारों पर चित्र बनाने की कला भी बहुत विकसित हुई। सिंहगिरी या श्रीगिरी सिगिरिया जैसे ऊँचे पहाड़ पर बने किले के नीचे अनेक चित्र बने हैं। वे अजंता के भित्ति चित्रों की तरह ही विश्व विख्यात हैं। इस तरह से बौद्धिक वृक्ष की एक शाखा ने बड़ा चमत्कार घटित किया। सम्राट अशोक के पुत्र महेंद्र ने वहाँ एक तरह से भारत के हृदय के एक अंश को ही स्थापित कर दिया था। तो बच्चों, आज हम लोगों ने पाठ दो, एक पौधे की समुद्र यात्रा का आदर्श पाठ किया। आशा करती हूँ कि आप सभी लोगों ने पाठ को ध्यानपूर्वक सुना होगा और समझा होगा। इसी पाठ से संबंधित कुछ मैंने गृह कार्य आपके स्कूल के वेबसाइट में दे दिया है, जिसको कि आपको अपने गृह कार्य की कॉपी में सुंदर सुंदर अक्षर से करना है। अगले वीडियो में नए पाठ के साथ पुनः हम लोग फिर से उपस्थित होंगे प्यारे बच्चों। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।